तो दोस्तों सुबह के लगबाग दस बजे हैं और अभी मैं वीडियो की कुछ स्क्रिप्ट लिखता हूं कुछ वीडियो शूट करनी है हमें उसके बाद मैं खानवाना कहता हूं ना दोकर फिर आज का हमारा ब्लोग स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों लगबाग साड़े ग्यारा बच चुकी है सुबह की और फिलाल अभी मैं अपने ओफिस में आकर बेटा था और यहां पर हमने हमारी एक वीडियो की स्क्रिप्ट लिखी है जिसमें आज हम जो हमरा बिग एजुकेटर है उस पर आज हम पढ़ाने वाले हैं मानव सरीर के तंत्रों के बारे में जिसमें आज हम फस्ट तंत्र ले रहने वाले हैं पाचन तंत्र अनि डाइजस्टिव सिस्टम उसकी इंफोर्मिशन आज देने वाले हैं नेक्स्ट क्लास में हम सवशन तंत्र लेंगे उसके बाद में हम परिशन चरन तंत्र लेंगे उसके ब हम बाइलोजी क्लासेज चलाएंगे उसके बाद में जोग्रोफिक क्लासेज बाइलोजी, मैथ, फिजिक्स, कैमस्ट्री, ओलो फिन फूरमिशन इन फ्यूचर में आपको बिगे जुगटर पर मिलने वाली है फिलाल बन परसन पर अकेला ही आपको इन फूरमिशन दूँगा लेकिन फ्यूचर में हम टीचर आयर करके और काफी अलग तरह आपको नोलेज देने का काम करेंगे तो चलिए आज के जो यह सेशन है आज की वीडियो जिसमें आज फिलाली तो व्लोग चल रहा है और चो आज हम उस क्लास पर लाने वाले बिगे जुगटर वाले चैनल पर आज हमारी जो वीडियो आने वाले वैसे तो जो जनरल नोलेज है वो तो पर्मानेंट आएगी लेकिन जो एक टोपिक हमारा है वो है दोस्तों आज हम पाचंतंत्र डाइस्टिव सिस्टम की बात करेंगे उस चैनल पर प्लीज आपने कर अब तक डाइस्टिव सिस्टम के सब्सक्राइब करेंगे तो आप वीडियो को ज़रूर देखें तो दोस्तों अभी मैं ना कर नीचे जा रहा हूं यहां पर कपड़ा पर चेज कर लिये हैं और आज का जो फ्लोग लेने वाला है जिसमें आज हम खट शमजी जाने वाले हैं सम्तिंग नाइट के टाइप पर खट शमजी जाएंगे फिलाल अभी तो भी नीचे जाता हूं अपने ओफिस में और वहां से मुझे कुछ काम है और फिर हम वीडियो शूट करने जाएंगे और वीडियो शूट करने के बाद दोस्तों फिर आज का जो वाला यह व्लोग रहने वाला है साई नाइट तक हम क कोटा जाने वाले हैं और कोटा के बाद में फिर में चला जा हूंगा खाट श्यौंगी तो नेक्स्थ व्लोग आने वाला कंल वाला व Σंथिंग जेभ गाया professor का प्र जेंपुल्हा थे बाहने को सמקिंग में धफ़क 소개 कस हम ने बाला है उसमें से नेक्स्थ फिर व्लोग ह间 को वीडियो मुझे शूट करनी है तो दोस्तों अब मैं चलता हूँ अपने ओफिस से अपने स्टूडियो में और वीडियो शूट करता हूँ तो guys, अभी मैं अपने studio के अंदर आछुका हूँ, देख सकते हैं, यहां पर कुछ इस टाइब का scene है, हमारे studio का और इधर हमारा camera लगा हुआ है, तो फिलाल अभी मैं studio के अंदर बेटा हुआ हूँ और यहां पर हमें क्या करना है, I think हमें हमारे वीडिो को शूट करना है, जि तो दोस्तों मैं उदर से वीडियो बना कर आचुका हूँ और अब मैं मार्केट जा रहा हूँ कार लेकर आइ थिंग मुझे अपने जो टेंडर सल रहे थे वहां पर कुछ टिक्व पैंट्स लेकर जाना है तो दोस्तों अभी हम मार्केट से जा रहे हैं यहां से कार लेकर फिर मैं जाओंगा भी बाइक से जा रहे हैं तो देखिए माहूल कुछ इस टाइब का में हाँ पर देखने को मिल रहा है मौसम काफी चादा शान ना रहे और अब मैं अपनी कार के अंदर बेड़ चुका हूँ और सन्रूप भी यहां से ओपन कर लेता हूँ दोस्तों देखिए कुछ इस टाइब का सीन हमें यहां पर देखने को मिल रहा है चलिए गाड़ी को स्थार्ट करते हैं बहुत गर्मी है अब जाके मौसम का थोड़ा मज़ा आएगा फिलाल गर्मी बहुत पार देखिए दोस्तों अब मैं मार्केट्स जा रहा हूँ यहां से कुछ काम है मुझे मार्केट में इसलिए गजिए दोस्तों कुछ सेनेटरिक आइटम लेना था वह ले लिया है मेने और अब हम जारे हैं हमारें कंस्ट्रक्शन बर्ग चल रहा है वसाइड पर अश्वीं सेनेटरिक आइटम लेना था वह ले चुके अब निकलते हैं यहां से काफी तेज दूपते है बहुत तेज अभी में यहां से जा रहा हूँ रस्ते में हूँ और यहां पर रखी होई है इस bendy कर शावर्त यहां पर जा रहा है यहां पर फाटक लगी हुई दूस्तों यह फाक यहां पर लगी हुई है है वैसैं काफी एरिया में guy attorney यहां पर काफी जाम बार बार देखने को मिलता है तो फिलाल में यहां से निकलता हूं अपनी साइड पर जाना है और अपना कुछ काम है वो काम करना है हुआ है पर दोस्तो हुआ है जैसे जिस साइड जैड़े पर मेरे साइड जल रही है वह बूहर वाला एरिया है और वहां पर मैं जा रहा हूं फिलाल मैं अपनी कार से जारा हूं एक्ष्यूवी थी डबलोस है जिसे हम नौर्वल वासा में एक्ष्यूवी तीन सो भी बोलते हैं उस कार से जा रहा हूँ माहूल काफी बढ़िया है मौसम काफी अच्छा है इसलिए फिलाल शाम का मौसम है इसलिए मैंने सन रूप भी ओपन कर रहा है कार का तो दोस्तों अभी मैंने कार का सन रूप भी ओपन कर रहा है आप देख सकते हैं अब फिलाल अभी हम जा रहे हैं हमारी साइड पर क्योंकि एक्ष्यूल मैं हमें वहां पर कुछ काम है दो सेनिटरी के बॉक्स से रखे हुए हैं जो वहां पर देकर आना है मुझे तिलाल मैं ह पाइसा भी लाना है और फिर हम हमारे कुछ अलग जर्णी पर दिहान देंगे और वैसे तो अगर अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और जादा से जादा दोस्तों के पास जरूर ना is how you उप्लाल हा व्हार चला रहा है और कार चलाते समय हमारी वीडियो शूट हो रही है तो दोस्तों अभी हमारी कार की जो स्पीड है सम्तिंग तीस के सम्तिंग के स्पीड है वैसे मैंने मेरी जो व्हेगनार है उसको जैसलवेर वाले रूट पर xopeec टकी चला जिया है, कोटा से आते समय भी 100-110 smelled, xopeec की सबीज की सबीज की सबीज चलाया है, इस कार को उपने सम्तिन देट की स्पीज तक भी चला रखा है, लेकिन फिलाल मैं अब कार को ज्यादा से जाता है, 30-35 गारी क की सबी तक ही गारी क चलाता हूँ, वैसे जिन्दगी रही तो यार एक नहीं दो तीन दिन गारे चलाएंगे बट अगर जिन्दगी नहीं रही तो दोस्तों यार फिर तो कुछ भी नहीं चला सकते हैं और वैसे यहां का जो रोड भी यार तोड़ा जैसे खराब है यार तोस्तों मैं अपनी साइड पर मुचने वाला हूं बहुत नज्दिक मेरे साइड आ चुकी है और यहां पर यह ब्रीज काफी जलती बनकर रेडियो हो चुका है बहुत लंबा समय लगा इधर साइड में जो ब्रीज चल रहा है इसको बनने में फिलाल मैं आपको आपको आज इस ब्रीज पर भी ले चलने वाला हू है तो जरू कर देगी पीछे के तरफ यह ब्रीज चल रहा है यह पारवती नदी के ऊपर बना हुआ पूल है इसको बनने में समतिंग काफी लंबा समय लग गया है बहुत दिनों के बाद ब्रीज बनकर रेडियो हुआ है और यहां पर एक समय काफी ज़दा यह नदी जो है यह नदी आया कर देती है फिलार यह माताजी का मंदिर है जिस पर मैं आपको ली भी गया हूँ दो तिन ब्लोक्स में यह मंदिर आपने देखा होगा आज फिर हम इसी एरिया से निकल रहे हैं और हम हमारी कार कैजरिये जा रहे हैं दोस्तों रोड़ वोटे में जे हैं तो इस वीडियो को लाइकन से हैं जरूर करें तो दोस्तों मैं अपनी साइड पर आचुका हूँ और यहां से जो प्रोड़क्ट मुझे लेकर देने जाना है यह वो दे देता हूँ यह हमारे साइड है दोस्तों जिस पर हमारा काम चल रहा था अब जाके कंप्लेट हुआ है य कितनी तेजेग को अरे यह रागे आप चाहिए ता फिल अध्युक्त टॉड़ी है पूरी पूरी होगी जाइड है इसका इड़ियों अगया जो है टेकादारी अलाएं पर यह पिर नहीं हमकर देख सकते हैं मेरा काम पूछ इस टाइब शेथा जो कमप्लेट हो चुका यहां पर यह भी बनकर रेडियो हो चुका है और फिलाल च्छत का काम भी फुलान कम्प्रेट हो चुका है प्लासर लास तरह बागी है बहुत जल्दी कलर होकर हमारा काम का प्लेट है फिर इसका हमारा बिल पास होगा बहुत ज़दी हमें हमारी प्लेट मिल जाएगी स्वारे वर्क से तो दोस्तों साइड देख ली है सम्तिंग आदा गंठा में यहां पर रुका हूँ दोस्तों साइड देख ली है और आदा गंठा रुका हूँ यहां पर यहां का काम हमारा कुछ इस टाइब से चल रहा था जो मैंना आपको बता भी दिया है अब हम हमारी कार को वापिस रिवर्स पारकिंग दरके और हम निकल रहे हैं यहां से अब हम चलते हैं गर की और वापिस से टन के तो दोस्तों पीछे की और यह गुगोर मंदीर आपको यहां पर देखने को मिलता है यह इस तरफ गुगोर मंदीर आपको यहां पर देखने को मिलता है जो बीजासनवाता का मंदीर और यहां पर यह बीज है जो आपको देखने को मिल रहा है साइद इन फ्यूचर में मैं इस जगे को आऊँगा और यहां का एक लोग शूट करूँगा जिसमें मैं आपको इस वाले एरे में एक गिले का भी आपको सीन बताने वाला हूँ फिलाल अभी तो हम घर की और जा रहे हैं तो दोस्तों अभी मैं घर की और जा रहा हूँ यहां से अमने सेनेटर के जो आइटम्स थे वो दे दिये हैं और अब हम निकल रहे हैं हमारे गर की और फिलाल अगर आपने भी तक हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं कराए तो यार जरू करें वीडियो को लाइकन से जरू करें साइड में पोड़ी मशायक मस्ति करी और वैसे ही वहाँ पर नॉर्मल जो लेवर होती है यहां फिर जो कॉंट्रेक्टर है सब कॉंट्रेक्टर उससे काम करवाया और फिर वहां से अब मैं आ रहा हूं वैसा काम काफी शांदार किया है इस बार उन्होंने काम में कोई कमें सब्सक्राइब करने रखी और इस बार हमारे भी कोई आया जैसे यह नहीं किसे ने कोई दिक्कत नहीं दिये इस वारे काम में साइड बहुत जल्दी कंप्रेट हो गई यह वाली इन फ्यूचर में हमारी नई साइड लेने वाले है जो बहुत जल्दी उस साइड का भी काम चलने वाला है भी हमारा चलिए अगर मैं इस पुल पर चलता हूं और इस पुल का सीन में आपको बदा देता हूं वैसे अकेला हूं अगर दो वेक्ति होते तो हम यहां पर फोटो शूट भी करते हैं बट के करें कि अब साइड में यह पूल कुछ इस टाइब से देखने को मिल रहा है आपको यहां आपर तो दोस्तों रेटन जा रहा हूं मैं अब छबड़ा की ओर तो जे देखा तो यह जाना सनम प्यार होता है दीफाना सनम अब यहां से कहां जाए हम तेरी भाहों में मर जाए हम है चली वे गाना कार में भी तो कोई प्रेंट ड्राइव लगी हुई नहीं है तो हम कुछी गा लेते हैं नया गाना जिंदगी रही तो जंगा बना जुबा यार मेरा सुब पस्टा नहीं है जाने के जाने के जैसे जैसे सुन मेरी मैं करता हूं बाद सुन मेरी सहजादी मैं हूं तेरा सहजाद जोस्तों सिंगिंग मेरे जो गाने थे को कैसे लगे अगर आपको पसंद आये हूं अच्छे लगे हूं तो वीडियो को लाइक शरू करें टाइम पास कर रहा था मैं गाने गाते गाते रस्ते पे चल रहा हूं पूरी गार मैं अकेला हूं कोई वेक्ती है नहीं है बाकि आप आगे क्यों जिरूर जरूर ज़र गड़ा रहे हैं फिलाल में तो सिंग्ल जा रहा हूं विकास वेक्ती को अकेला रहनी का अधर डाल देशी है अकेले में जो सकून है वो जिन्दगी में किसी भी जगे पर नहीं है अवेक्ती को अकेला रहना आना चाहिए आई धिंक आना ज़रूर चाहिए तो ये वडियो आपको लाइक एड़ से जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपको पसंदे तो नहीं है तो भी करें अब मैं घर आ चुका हूँ गाड़ी को स्टॉप कर दिया है और इसको पेक कर देते हैं और यहां से निकलते हैं अब घर के और चलते हैं ये तो अब हम एक घर के और जा रहा हूं दोस्तों गाड़ी नीचे पार्किंग में पार्क कर दी है गाड़ी को पार्क कर दिया है और अब मैं घर पे जा रहा हूं और फिलाल शाम के समय में अब रात को मैं निकल रहा हूं खाटु शाम जी तो आज खाट शाम जी जा रहे हैं, कल काफ लोग आपको खाट शाम जीगा देखने को मिल जावाला है शाम के लगबग दूस्तो छे बज़े हैं और अब मैं मार्केट जाएं दोस्तो अब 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 वोसम मस्ते या अब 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 औरो नो आपको guid요 और मार्य आपड या रोकम टत्रों जाब दोचेब हो झालत खाट थे करने कियों तो जान हो प्रकम जांग और मारी तोरी आण भी पुबलिकली सेहर महीं किलना है तुझ जाने यार भाई सुनाना जब दिए स्टोरी नो इपरारे की स्टोरी तौट इस नो इस नुट इस नुट इस नुट इस नुट इस नुट तो आज के इस व्लोग में फिर में निपानिया आया था यहां का जू सीन है वो काफी शांदार हम यहां पर देखने को मिलता है कि काफी तगड़ी लोकेशन है यह इसलिए मैं इस लोकेशन पर फिर आज बापिस आया था और यहां का व्यू एड़ना जा रहा हूं कुछ इस समय आपर देखने को मिलता है कि आज पहीं निवाद ले ले मैं आज पर देखने को मिल रहा है फिलाल अद्मियम बाराँ से निए है तो मास का व लोको ची एक थांग इते हैं नेक्स्ट लोक